स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों mutual fund plan के अंदर अगर हम एक ऐसी जगह पैसे को निवेश करते हैं जहां पर हमें कम पैसा निवेश करना हो और इस पैसे पर हमें एक इनकम के साथ साथ हमारा पैसा भी बढ़ता रहे, तो आज हम दोस्तों इस वीडियो में mutual funds के एक ऐसी scheme के बारे में बात करने वाले हैं जिसके अंदर अगर आप पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं और इस mutual fund plan के अंदर साढ़े आठ हजार रुपये की एक मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं। यानी कि अगर आप इस Bank Of India की scheme में सिर्फ साढ़े आठ लाख रुपए का निवेश करते हैं, इससे आपके पास एक बड़ा फंड होगा बयालीस करोड़ रुपए से ज्यादा का, और इसके साथ साथ जब तक आप इस पैसे को निवेश करेंगे तब तक आपको हर महीने साढ़े आठ हजार रुपए की मंथली इनकम भी होती रहेगी। तो दोस्तों अगर हम इस बेहतरीन mutual fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं और यहाँ से हमारा एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है, तो फिर हमारे पास एक ज़बरदस्त मौका मौजूद है जहाँ पर हम पैसे को निवेश करके एक बेहतरीन फंड बना सकते हैं। Mutual fund plan के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो ये हमें काफ़ी ज़बरदस्त मिला है। और दोस्तों जब हमें MONTHLY INCOME के लिए पैसे को निवेश करना होता है तो फिर हमारे पास इस वक्त mutual funds में एक बेहतरीन ऑप्शन मिलता है जहां पर पैसे को निवेश करके MONTHLY INCOME के साथ हम एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। अगर आप आपसे 10 साल पहले mutual fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते तो दोस्तों आज आपके पास एक बड़ा फंड होता, और अगर आप आज भी पैसे को निवेश करते हैं तो एक बेहतरीन फंड बना सकते हैं। इस चैनल पर हमने आपसे 3 साल पहले लगातार आपको बताया था mutual funds के अंदर आप swp में MONTHLY INCOME कैसे शुरू कर सकते हैं। जिन लोगों ने उस वक्त पैसे को निवेश किया दोस्तों 10 लाख रुपए निवेश करके भी उन्होंने दस हजार रुपये मंथली तक अभी तक लगातार एक इनकम पाई है और उनकी 10 लाख की वैल्यू भी 15 लाख रुपए के आसपास है। लेकिन अभी भी आपके पास एक मौका बनता है जहां पर आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। इन बहुत सारी वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अभी हम बात करेंगे Bank Of India की एक ऐसी scheme के बारे में जिसमें आपको निवेश करने से पहले सारी चीज़ों का पता होना ज़रूरी है, ताकि आप ये देख सकें कि आपको कैसे पैसे को निवेश करना है, कितनी इनकम आपको मिल सकती है और आपका टारगेट अगर एक बड़े फंड बनाने का है तो उसे आप कैसे पूरा कर सकते हैं। दोस्तों जब हम mutual fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो फिर हमें ये देखना होता है कि हमें किस तरह से पैसे को डालना चाहिए। अगर आप आज mutual fund में पैसे को डालते हैं तो यहाँ पर आप ज़्यादातर लोग mutual funds में swp ऑप्शन में पैसे निवेश ना करके लमसम पैसे को निवेश करते हैं, उससे उनका पैसा बाउंड हो जाता है और उन्हें लॉन्ग टाइम में ही उसका बेनिफिट मिलता है, या फिर मंथली बेसिस पर भी आप mutual funds के अंदर पैसे को डाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों हम जिस ऑप्शन की बात कर रहे हैं इसके अंदर आपको ये बेनिफिट मिलता है कि यहाँ पर आप मंथली बेसिस पर पैसे को डालकर एक बड़ा फंड बना सकते हैं और उससे फायदा ये होता है कि आपकी मंथली जो ज़रूरत होती है वो भी पूरा होती रहती है और इसके साथ साथ आपको एक इनकम भी होती रहती है। लेकिन दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Bank Of India की एक ऐसी ज़बरदस्त scheme के बारे में जिसके अंदर साढ़े आठ लाख रुपए से बयालीस करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड तो मिलेगा ही, इसके साथ साथ साढ़े आठ हजार रुपए की इनकम भी होती रहेगी। दोस्तों सारी डिटेल समझेंगे वीडियो में, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट जरूर है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
दोस्तों, Bank Of India की हम जिस scheme के बारे में बात कर रहे हैं यह है Bank Of India का एक स्मॉल कैप फंड। और दोस्तों, इस फंड के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो फंड के अंदर हमें 34.80% का कंपाउंड रिटर्न मिला है, जबकि अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो फंड के अंदर 39.89% का रिटर्न, लास्ट थ्री ईयर में 27.80% रिटर्न, लास्ट वन ईयर में 54% रिटर्न और सिक्स मंथ में फंड के अंदर हमें 35% से ज़्यादा का रिटर्न मिला है। यानी कि दोस्तों, अगर हम इस दमदार Mutual Fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं, अगर हमें 34% का भी रिटर्न ना मिलके सिर्फ 26% का रिटर्न मिल जाता है। यहाँ पर हम साढ़े आठ लाख रुपए लमसम डालते हैं इस फंड के अंदर और swp ऑप्शन में हम साढ़े आठ हजार रुपए की इनकम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर हम छह साल की बात करते हैं तो साढ़े आठ लाख से हम बीस लाख नवासी हजार रुपए तक फंड भी बना सकते हैं और साढ़े आठ हजार रुपए मंथली के हिसाब से कुल विड्रॉल हमें मिलेगा छह लाख बारह हजार का। लेकिन अगर हम पैसे को डालते हैं दोस्तों बारह साल के लिए तो फिर हम साढ़े आठ लाख रुपए का निवेश करके सत्तर लाख अड़तालीस हजार रुपए का फंड बनाएंगे और साढ़े आठ हजार रुपये मंथली के हिसाब से बारह लाख चौबीस हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट हमें मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, अगर हम पैसे को डालते हैं अट्ठारह साल के लिए तो फिर हम साढ़े आठ लाख रुपए से दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए का फंड बना चुके होंगे और यहाँ पर साढ़े आठ हजार मंथली के हिसाब से अट्ठारह लाख छत्तीस हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट भी हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम दोस्तों पैसे को डालते हैं चौबीस साल के लिए तो फिर हम साढ़े आठ लाख रुपए से दस लाख बासठ हजार रुपए का फंड बनाएंगे और इसमें चौबीस लाख अड़तालीस हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट मिलेगा। और दोस्तों, तीस साल तक अगर हम इस दमदार Mutual Fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो फिर हम साढ़े आठ हजार रुपये मंथली के हिसाब से कुल बयालीस करोड़ चालीस लाख रुपए का फंड भी बना सकते हैं और यहाँ पर साढ़े आठ हजार मंथली के हिसाब से हमें तीस लाख रुपए का विड्रॉल अमाउंट भी मिल जाएगा। यानी कि इस Mutual Fund plan के अंदर अगर हम पैसे को निवेश करते हैं तो MONTHLY INCOME के साथ हम एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। दोस्तों, Bank Of India के अगर हम इस स्मॉल कैप फंड के पोर्टफोलियो के बारे में भी बात कर लें तो दोस्तों ये काफी स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो है। कुल मिलाकर होल्डिंग में 69 दमदार कंपनी है जिनके अंदर पैसे को निवेश किया गया है। इसमें PCBL, Vijaya Diagnosis, Castrol India, Eris Life Science, M A Organic, Jyoti CNC Automation, Amara Raja Battery, Arvind Limited. यानी कि दोस्तों ये ऐसी स्मॉल कैप कंपनी जिनके अंदर लगातार हमें एक बेहतर रिटर्न मिला है और दोस्तों अभी भी इन कंपनीज में हमें एक बेहतरीन प्रॉफिट मिल सकता है। फंड की अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लेते हैं तो अदर सेक्टर की कंपनीज में 20%, कैपिटल गुड्स में 18%, health care, financial sector, consumer services और केमिकल सेक्टर के अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। यानी कि दोस्तों ये सारे ही दमदार सेक्टर हैं जिनके अंदर अगर हम आज भी पैसे को निवेश करते हैं तो एक बेहतरीन फंड बना सकते हैं। फंड के एनएवी का प्राइस है पचपन रुपये छप्पन पैसे, यानी कि हम जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं करंट एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं। रेटिंग फोर है और एक हज़ार चार सौ बाईस करोड़ रुपए फंड का यूएम है, यानी कि इतने पैसे लोगों ने इस Mutual Fund plan के अंदर निवेश किया हुआ है। फंड के अंदर मिनिमम अगर आप swp में निवेश करना चाहते हैं पाँच सौ रुपये विड्रॉल से निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों mutual funds के अंदर अगर हम इस फंड के पोर्टफोलियो में रिस्क की बात करते हैं तो ये रिस्क भी फंड का कम है, क्योंकि 0.80 फंड का बीटा है, जिससे पता चलता है कि फंड के अंदर कम रिस्क के साथ रिटर्न काफी बेहतर मिला है। एक्सपेंस रेशियो फंड के अंदर 0.53% है, यानी कि हम जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं फंड का एक्सपेंस रेशियो जो भी होता है ये पैसे काट कर एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। एग्जिट लोड 1% है। अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तब mutual funds में रिटर्न पर टैक्स 20% है एक साल से पहले, लेकिन एक साल के बाद 1,25,000 से ज्यादा प्रॉफिट पर आपको 12.5% का एलटीसीजी टैक्स देना होता है। ध्रुव भाटिया 2022 से फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों bank of India mutual fund house की बात करते हैं तो रैंक एसेट के हिसाब से 31 नंबर पर है। 2008 में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और दोस्तों 9000 करोड़ रुपए से ज्यादा फंड का यूएम है। तो दोस्तों अगर हम इस दमदार mutual fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं और हमारा एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है और इसके साथ साथ हम एक MONTHLY INCOME भी शुरू करना चाहते हैं तो इस बेहतरीन mutual fund plan के अंदर हम एक MONTHLY INCOME के साथ भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों हो सकता है शॉर्ट टर्म में इस mutual fund plan के अंदर आपको थोड़ा बहुत करेक्शन मिल जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में इस दमदार mutual funds के अंदर आप एक बेहतरीन प्रॉफिट के साथ एक इनकम भी कर सकते हैं। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।